गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में फ्रैक्शन से डिवीज़न में करना सिखाया था और डिवीज़न फैक्ट से फ्रैक्शन में करना सिखाया था। तो आज मैं आपको फ्रैक्शन से डिवाइड करना सिखाऊँगी। चलिए मैं आपको इन एग्ज़ाम्पल से फ्रैक्शन से डिवाइड करना सिखाती हूँ। Let's start with the first example one by two of eight आपको पता है कि वन बाई टू को हम क्या कहते हैं? हाफ़ तो हमें यहाँ एट को डिवाइड करना है हाफ़ में। एट का हाफ़ करना है। तो पहले हम एट का हाफ़ करना है तो मैं आपको पहले फिगर से बताती हूँ फ्रैक्शन को ड्रॉ करके। हम यहाँ पे एट बॉल्स ड्रॉ कर लेते हैं। One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight balls हमने ड्रॉ कर लिया है। अब हमें क्या करना है? इन एट बॉल्स को डिवाइड करना है। हाफ़ हाफ़ करना है इनका। तो हाफ़ हाफ़ कितना आएगा? मीन्स हाफ़ हाफ़ करेंगे तो कितना कितना बॉल्स आएगा? तो ये हमें फाइंड करना है। तो पहले हम इसे सॉल्व कर लेंगे, डिवाइड करेंगे। तो one by two of eight. Of का मीन्स मतलब होता है मल्टीप्लाई, ठीक है? तो हम इसे ऐसे राइट करेंगे। One by two means half, one by two of की जगह पे हम देंगे मल्टीप्लाई का साइन और एट, ठीक है? ये हमने इस तरीके से राइट कर लिया। हम पहले इस तरीके से राइट करेंगे। अब हम कट करना सीखेंगे, ठीक है? डिवाइड, तो डिवाइड करेंगे तो हम कट करेंगे, डायरेक्टली कट करेंगे। तो जब भी हम कट करेंगे तो आपको ध्यान देना होगा कि हम वर्टिकली कट करते हैं और स्लैंटिंग में कट करते हैं। हम स्लीपिंग में नहीं करते, ऐसे ऐसे नहीं कट करेंगे। या तो क्रॉस वे में इस तरीके से कट करेंगे या ऊपर नीचे कट करेंगे, ठीक है? तो यहाँ पे देखिए ये वन बाई टू है, मल्टीप्लाई का साइन है, एट है, एट के नीचे कुछ भी नहीं है, ये न्यूमरेटर हो गया एट और डिनोमिनेटर यहाँ कुछ भी नहीं है, तो हमें यहाँ डिनोमिनेटर एट के लिए हमें नीचे देना होगा वन। तो यहाँ पे हो गया दोनों का न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों है यहाँ पे। अब हम इसे कट करना है, तो देखिए हम कैसे कट करेंगे। यहाँ पे देखिए ये दोनों कट हो सकते हैं, टू और एट, इस तरीके से हम कट करेंगे स्लैंटिंग में या ऊपर नीचे। तो देखिए टू का टेबल आप देखिए कितने बार में एट कट होगा, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, कट हो गया ये। और यहाँ पे भी वन है, वन है, तो वन वन जा वन कट हो गया। तुम्हारा क्या बचा, फोर, और तो कुछ बचा नहीं है कट करने के लिए, तो यहाँ हमारा फोर आया आंसर, ठीक है। तो अब हमें इन एट बॉल्स को फोर फोर में डिवाइड करना है। मीन्स वन ग्रुप जो होगा, वो फोर बॉल्स के होंगे, ठीक है? तो वन टू थ्री फोर तो ये हो गया हमारा वन ग्रुप हो गया फोर बॉल्स के, और दूसरे जो ग्रुप है, वो भी हमारे फोर बॉल्स के होंगे। वन टू थ्री फोर तो हमने एट बॉल्स को हाफ़ हाफ़ डिवाइड कर दिया है। वन ग्रुप में कितने बॉल्स हैं? फोर हैं, और इसमें भी फोर हैं। तो इस तरीके से हम फ्रैक्शन को डिवाइड करेंगे, ठीक है? वर्टिकली एंड स्लैंटिंग में। चलिए हम नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। One by four of twelve means one fourth of twelve. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ऑफ़ के जगह मल्टीप्लाई का साइन देते हैं, आपको पता है। पहले हम इस तरीके से राइट करेंगे, वन बाई फोर ऑफ़ की जगह मल्टीप्लाई का साइन ट्वेल्व। यहाँ मैंने आपको ड्रॉ करके बताया था, यहाँ पे हम सिंपली अब कट करेंगे, अब हम ड्रॉ नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे न्यूमरेटर वन है, डिनोमिनेटर फोर है। यहाँ पे ट्वेल्व न्यूमरेटर है, लेकिन डिनोमिनेटर इसका कुछ नीचे कुछ नहीं है, तो हमें नीचे वन डालना होगा। वन हम राइट कर दिए। अब हमें कट करना है, तो हम या तो ऊपर नीचे कट करेंगे या तो स्लैंटिंग में ऐसे ऐसे कट करेंगे, स्लीपिंग में नहीं करेंगे, ऐसे ऐसे कट नहीं हो सकता है कभी भी, ठीक है। तो देखिए फोर का टेबल अगर हम पढ़ते हैं तो ट्वेल्व आता है फोर के टेबल में, कितने बार में आता है? फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये कट हो सकता है कितने बार में? फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब ये वन है और ये वन है, तो वन वन जा वन कट हो गया, तो ये वन वन भी कट हो गया और ये हो गया फोर थ्री जा ट्वेल्व। और तो कुछ बचा नहीं है, तुम्हारा आंसर क्या आया? थ्री बचा है यहाँ पे, तो हम यहाँ लिख देंगे थ्री। तो one fourth of twelve is equal to three, तो हमने डिवाइड करके हमारा आंसर आया थ्री। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, three by four of twenty means three fourth of twenty. तो यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे हम, थ्री फोर्थ हम लिख देंगे थ्री बाई फोर, ऑफ की जगह क्या होगा? मल्टीप्लाई का साइन, ठीक है, और ट्वेंटी। तो यहाँ पे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों है, यहाँ पे सिर्फ न्यूमरेटर है, तो हमें यहाँ डिनोमिनेटर क्या देना होगा नीचे? वन। अब हम क्या करेंगे? कट करेंगे इसे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फोर और ट्वेंटी कट हो सकता है क्योंकि फोर के टेबल में ट्वेंटी आता है, तो कट करिए कितने बार में?
फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ये फाइव आया। अब हमें, अब क्या बचा? थ्री और वन, तो ये भी कट हो सकता है। तो वन का टेबल, वन का टेबल में थ्री आता है, कितने बार में? थ्री टाइम, थ्री बार में। तो वन थ्री ज़ा थ्री, तो ये हो गया हमारा कट, सारा कट हो गया नंबर्स। अब देखिए, अब ये थ्री और फाइव है, तो थ्री और फाइव है तो ये हम स्लीपिंग लाइन तो कट नहीं कर सकते इस तरीके से, है ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ मल्टीप्लाई का साइन है, यहाँ थ्री है, फिर मल्टीप्लाई का साइन है और यहाँ फाइव है, तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। Three into five, three multiply by five, क्या आएगा? थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, जो नंबर बचा हमारा थ्री और फाइव, बीच में मल्टीप्लाई का साइन था तो हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारा आंसर आया फिफ्टीन। ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए हमारा two by three of six, two third of six. तो यहाँ पे भी हमें यहाँ पे डिवाइड करना है फ्रैक्शन को, तो ऐसे ही करेंगे, टू बाई थ्री हम लिख देंगे, ऑफ के जगह पे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन और सिक्स, तो सिक्स के नीचे हमें डिनोमिनेटर देना है तो हम क्या देंगे, वन। हो गया। अब हम इसे कट करेंगे, तो हम वर्टिकली कट कर सकते हैं या ऊपर और नीचे कट कर सकते हैं। ठीक है, कट करते हैं। देखिए थ्री के टेबल में सिक्स आता है, कट हो सकता है ये दोनों, आता है थ्री टू ज़ा सिक्स। ठीक है, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये कट हो गया। अब क्या बचा, टू और वन, तो फिर हम वन का टेबल पढ़ेंगे, कितने बार में टू आएगा, वन टू ज़ा टू, तो वन टू ज़ा टू। सारे नंबर्स तो कट हो गए हैं, है ना। और क्या बचा है, टू, और यहाँ पे भी टू। तो हम इन टू और टू को तो कट नहीं कर सकते क्योंकि हम स्लीपिंग लाइंस, स्लीपिंग वे में हम कट नहीं करते हैं, ऐसे कट नहीं करते हैं हॉरिजॉन्टल में, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसे मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई का साइन है। तो two into two, two into two, two two ज़ा फोर। तुम्हारा आंसर क्या आता है फ्रैक्शन को डिवाइड करने के बाद, फोर। तो हम इसी तरीके से फ्रैक्शन को डिवाइड करेंगे वर्टिकली एंड स्लैंटिंग वे में, हम हॉरिजॉन्टली नहीं करेंगे। ठीक है, ऊपर नीचे हम कट करते हैं और क्रॉस वे में कट करते हैं। तो सो स्टूडेंट्स, आपको समझ में आया कि हम फ्रैक्शन को इस तरीके से डिवाइड करेंगे।
सो आई होप स्टूडेंट्स कि आपको ये समझ में आया है। आप इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है, जो एक्सरसाइज है, आप उसे सॉल्व करेंगे। Thank you.